दोस्तों Tecno POP 8 एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फ़ोन हमको देखने को मिला है। इसमें जो हमको फीचर्स मिलते हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद जो इसका लुक एंड डिज़ाइन है वो भी आपको एकदम आईफोन की तरह देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर यहाँ पे Redmi 13C की बात करें तो ये फ़ोन को लॉन्च में थोड़ा सा टाइम हो गया है, लेकिन इसमें जो कैमरा है, इसके जो फीचर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके कलर्स ऑप्शन से। तो फिर आपको यहाँ पे रेडमी में कलर्स के ऑप्शन थोड़े से ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन जो टेक्नो है इसका लुक एंड डिज़ाइन मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहा है। पहली बात तो आईफोन की तरह है, बाकी आपको कुछ लाइनिंग इफेक्ट्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो फिर यहाँ पे दोनों ही फोन्स का जो बैक पैनल है उसकी बिल्ड आपको प्लास्टिक की ही देखने को मिलती है, लेकिन टेक्नो में जितने भी कलर्स ऑप्शन हैं उसमें आपको मैट फिनिश देखने को मिलेगी और कुछ लाइनिंग इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। रेडमी में जो ब्लैक कलर वाला जो वेरिएंट है उसमें आपको मैट फिनिश मिलती है, बाकी यहाँ पे जो इसके दो और जो कलर है उसमें आपको ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है। इसके बाद जो कैमरा मॉड्यूल है रेडमी का, वहाँ पे आपको सभी कलर्स में ग्लॉसी फिनिश ही आपको देखने को मिलती है। बाकी दोनों ही फोन्स में आपको फ्लैट एजेस मिल जाते हैं आईफोन की तरह। बाकी यहाँ पे जो प्लास्टिक के फ्रेम्स होते हैं आपको वही देखने को मिलेंगे। टेक्नो में आपको टेक्नो की छोटी सी ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, रेडमी में आपको रेडमी की मिल जाएगी, लेकिन रेडमी में आपको ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे के आपको सेटअप देखने को मिल जाता है। टेक्नो में आपको डुअल यानी कि दो कैमरे का आपको इसमें सेटअप देखने को मिलेगा। बाकी आपको दोनों ही में ही बटन लेआउट डिजाइन आपको जो डिजाइन है वही देखने को मिलेगी। तो फिर डिजाइन के मामले में, में जो मेरे हिसाब से टेक्नो थोड़ा सा बेटर है। इसके बाद अगर यहाँ पे फॉर्म फैक्टर की बात की जाए तो फिर यहाँ पे मेरे हिसाब से रेडमी थोड़ा सा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे देखिए वेट तो लगभग आपको सिमिलर सही देखने को मिलेगा, लेकिन जो थिकनेस है फोन की जो मोटाई है वो रेडमी की थोड़ी सी कम है, तो ये फोन थोड़ा सा पतला होगा, तो इस वजह से इन हैंड फील आपको रेडमी में थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद अगर यहाँ पे इन द बॉक्स कंटेंट की बात की जाए तो जो कंटेंट है वो टेक्नो में आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे आपको बैक कवर मिल जाता है, रेडमी में आपको देखने को नहीं मिलेगा। दोनों में ही आपको 10 वॉट का एक नॉर्मल सा चार्जर इन द बॉक्स में मिलता है। हालांकि रेडमी में फ़ोन जो है वो 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। इसके बाद ईयरफोन्स, हाँ हालांकि आपको दोनों ही फोन्स में देखने को नहीं मिलते, लेकिन स्क्रीन गार्ड जो है टेक्नो में आपको प्री अप्लाइड मिल जाता है, रेडमी में आपको देखने को नहीं मिलेगा। बाकी आपको दोनों ही फोन्स में USB type C to type A charging cable मिल जाती है, सिम ट्रे इजेक्टर पिन देखने को मिल जाएगी। इसके बाद अगर यहाँ पे बैटरी बैकअप और चार्जिंग की बात की जाए तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स में अच्छी बात यह है कि यहाँ पे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। अगर आप लोग सुबह फ़ोन चार्ज करेंगे तो ये दिन भर सिंगल चार्ज पे चल जाएंगे, लेकिन चार्जिंग में आपको दिक्कत आएगी क्योंकि 10 वॉट का चार्जर है, तो फिर ये चार्ज होने में मेरे हिसाब से ढाई से तीन घंटे तक की चार्जिंग टाइम लेंगे। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो यहाँ पे जो रेडमी है इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का हायर रेजोल्यूशन वाला आपको मेन कैमरा मिल जाता है। टेक्नो में आपको सिर्फ सिर्फ 12 मेगापिक्सल का मिलता है, और बाकी टेक्नो और रेडमी आपको दोनों में ही 2 मेगापिक्सल का एआई लेंस भी आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू आपके जो फोटोज और वीडियोस हैं वो थोड़े से और इनहेंस हो जाएंगे। लेकिन रेडमी में एक और बेनिफिट है कि यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का एक और मैक्रो लेंस एक डेडिकेटेड आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जो वीडियो शूट है आप लोग यहाँ पे दोनों ही फोन से फुल एचडी तक यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ पे कर पाएंगे। सेल्फी की बात करें तो फिर यहाँ पे आपको दोनों में आठ आठ मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोनों ही फोन्स के से जो सेल्फी कैमरा है फुल एचडी तक की आप लोग यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर पाएंगे। तो फिर अब फाइनली बात आती है कि कैमरे के लिए कौन सा फोन लिया जाए। मेरे हिसाब से आप लोग रेडमी की तरफ जाइए। मैं खाली यहाँ पे मेगा पिक्सल वाइज खाली नहीं बोल रहा हूँ, इनका जो ऑप्टिमाइजेशन है वो टेक्नो से बेटर है।
यहाँ पे जो आपको जो पोर्ट्रेट जो शॉट है जिसमें बैकग्राउंड जो ब्लर होता है उसमें जो एज डिटेक्शन है, जो डायनेमिक रेंज है, एक्सपोजर बैलेंस है, वो आपको रेडमी में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। टेक्नो में कहीं ना कहीं डायनेमिक रेंज में ऊपर नीचे था, लेकिन रेडमी का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो टेक्नो से बेटर है, तो फिर आप लोग यहाँ पे रेडमी की ही तरफ जाइए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें डिस्प्ले की, तो फिर आपको यहाँ पे जो रेडमी है इसमें आपको साइज थोड़ा सा बड़ा मिल जाता है, सिक्स पॉइंट सेवन फोर इंचेस का है। टेक्नो का साइज थोड़ा सा छोटा है, six point five six inches का आपको देखने मिल जाएगा। दोनों में आपको H D plus I P S L C D panel मिलता है, तो फिर आपको क्वालिटी आपको मतलब सेवन ट्वेंटी पी के हिसाब से ही देखने मिलेगी, क्योंकि एच डी प्लस जो होता है वो सेवन ट्वेंटी पी होता है, तो यहाँ पे फुल एच डी तो है नहीं। तो यहाँ पे आपको जो जब आप लोग वीडियोस वॉच करेंगे तो उसमें आपको डिटेल्स और क्वालिटी थोड़ी सी लो ही आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जो प्रोटेक्शन है रेडमी में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की मिल जाती है, तो यहाँ पे अच्छी है। बाकी आपको दोनों फोन्स में नाइन्टी हर्ट्ज का हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाता है, स्मूथनेस काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी, चाहे तो गेमिंग हो गया मतलब या तो कोई भी नॉर्मल जो टास्क होते हैं वो वो हो गए। बाकी जो ब्राइटनेस है टेक्नो में आपको सिर्फ सिर्फ फोर फिफ्टीन निट्स तक की देखने मिलती है, लेकिन रेडमी में आपको छः सौ उन्नीस तक की देखने को मिल जाती है। तो फिर यहाँ पे अगर आप लोग बाहर जाएंगे, धूप तेज है, तो रेडमी में डिस्प्ले में क्या चल रहा होगा वो आप लोग आराम से देख पाएंगे, लेकिन टेक्नो में आपको कहीं ना कहीं इशू आ सकता है। लेकिन यहाँ पे टेक्नो में एक आपको यूनिक सा फीचर मिल जाता है जो कि हमको <laughs> आईफोन में आजकल देखने को मिलता है, वो है इसका यहाँ पे डायनेमिक पोल वाला फीचर। ये बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है जो डायनेमिक आइलैंड है उसकी तरह। तो यहाँ पे ये बेसिकली एज यहाँ पे नोटिफिकेशन इंडिकेटर यहाँ पे काम करता है, जैसे कि अगर आप लोग अपना फ़ोन को चार्जिंग पे लगाएंगे या तो कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो ये यहाँ पे कुछ उसी तरह यहाँ पे बिहेव करेगा। तो ये प्रीमियम फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यहाँ पे देखिए परफॉर्मेंस में यहाँ पे सीधी बात अगर मैं बताऊँ तो लगभग आपको एक ही जैसी देखने को मिलेगी। टेक्नो में आपको यूनी एसओसी की टाइगर टी सिक्स जीरो सिक्स मिल जाती है, रेडमी में आपको मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव मिल जाएगी। दोनों में ट्वेल्व एन एम वाली चिपसेट है, ऑक्टा कोर है, बाकी एंटुटू स्कोर भी आपको दो लाख के आसपास ही देखने मिलेंगे। तो फिर आप लोग दोनों ही फोन में फुल एच डी जो वीडियो एडिटिंग होती है वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी गेमिंग भी आप लोग अच्छी खासी कर पाएंगे, बीजीएमआई खेल पाएंगे, कॉल ऑफ ड्यूटी आप लोग खेल सकते हैं। तो फिर यहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए आप लोग दोनों में से कोई भी फोन चूज कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से मीडियाटेक की तरफ जाइए क्योंकि मीडियाटेक जो है वो आजकल काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे टेक्नो में, आप, में आपको यहाँ पे हाई ओएस मिल जाता है एंड्रॉइड थर्टीन पे, लेकिन आपको गो एडिशन मिलता है। बाकी रेडमी में आपको MIUI मिलता है एंड्रॉइड थर्टीन, यहाँ पे फुल वर्जन है। देखिए यहाँ पे जो गो एडिशन होता है वो एंड्रॉइड का एक लाइटर वर्जन होता है। आ, जिन फोन्स का जो हार्डवेयर होता है वो इतना मजबूत नहीं होता है, तो वहाँ पे हल्का सॉफ्टवेयर थोड़ा सा मतलब डाला जाता है ताकि फ़ोन हैंग लैग ना करे। लेकिन रेडमी ने क्या किया है कि यहाँ पे पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर डाल दिया है, तो ये फ़ोन में हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत लैग और जिटर इशू जो है वो आपको देखने को मिले, लेकिन टेक्नो वाला फ़ोन काफ़ी स्मूथ काम करेगा। बाकी जो अपडेट्स हैं उसके मामले में रेडमी आ गए, क्योंकि यहाँ पे आपको एंड्रॉइड फोर्टीन का अपडेट मिलेगा, टेक्नो का कोई भरोसा नहीं है। तो फिर अपडेट्स के मामले में रेडमी आ गया, बाकी स्मूथनेस वाइज जो जो है वो यहाँ पे टेक्नो आ गए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो फिर आपको दोनों ही फोन्स में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, काफ़ी अच्छी बात है। फेस अनलॉक ऑप्शन है, three point five M audio jack का भी सपोर्ट है, सिम थ्री जो है वो थ्री स्लॉट वाली है, काफ़ी अच्छी बात है। फाइव जी नहीं है डेफिनेटली। बाकी आपको टेक्नो में दो स्पीकर मिल जाते हैं, रेडमी में आपको सिंगल स्पीकर मिलेगा, आईपी रेटिंग मिल जाती है। बाकी आपको एनएफसी और आईआर ब्लास्टर जैसे फीचर आपको इसमें देखने को नहीं मिलेंगे दोनों ही फोन्स में। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे टेक्नो में आपको यहाँ पे सिंगल वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो रोम टाइप है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन यहाँ पे रेडमी में आपको तीन वेरिएंट देखने मिलते हैं, लेकिन इसकी रोम टाइप इतनी अच्छी नहीं है। तो फिर अगर आप लोग इसमें ऐप ओपन क्लोज करेंगे तो थोड़ा सा डिले होगा। इसके बाद अब फाइनली बात आती है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। देखिए यहाँ पे टेक्नो का फ़ोन जो है कम बजट है तो इसी की ही तरफ जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको दो स्पीकर मिल जाता है। बाकी यहाँ पे जो आपको डिज़ाइन है वो आपको अच्छी मिल जाती है। इन द बॉक्स में आपको यहाँ पे सभी कंटेंट आपको देखने मिल जाएगा, डायनेमिक पोर्ट जैसे आपको प्रीमियम फीचर मिल जाते हैं। तो ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इसका एक कमी है इस वाले फ़ोन में जो कि आपको कोई नहीं बताएगा। यूट्यूब पे आप लोग वीडियोस यहाँ पे वॉच करते होंगे, उस पर आप लोग इस वाले फ़ोन से फुल एच डी तक की वीडियो यहाँ पे मतलब नहीं वॉच कर पाएंगे, सिर्फ सिर्फ आपको यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी तक की खाली क्वालिटी मिलेगी। तो ये इसका एक, एक यहाँ पे डाउन पॉइंट है। लेकिन अगर यहाँ पे रेडमी की बात करें तो यहाँ पे ये फ़ोन महंगा है, इसमें आपको यहाँ पे जो वेरिएंट्स हैं जैसे कि आपको इसमें छः जी बी रैम में मिल जाती है, आठ जी बी रैम में मिल जाएगी, तो ये सब तो है। इसमें आपको कैमरा अच्छा मिल जाता है, परफॉर्मेंस मैं कहूँगा कि हाँ स्लाइटली बेटर है, हालांकि लगभग आपको इक्वली देखने मिलेगी। बाकी सॉफ्टवेयर हाँ इसका थोड़ा सा बेटर है, क्योंकि आपको इसमें अपडेट्स मतलब मिल जाएंगे, ये भी बात एक है इसमें। बाकी जो इसका फॉर्म फैक्टर है वो भी इसका थोड़ा अच्छा है, कलर्स के ऑप्शन आपको थोड़े से मतलब ज़्यादा मिल जाते हैं। मतलब थोड़ा सा बजट, थोड़ा सा मतलब अगर आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा रुपए अगर आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं तो फिर आप लोग यहाँ पे रेडमी की तरफ आप लोग यहाँ पे जा सकते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पे रेडमी के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमको जो I R blaster है जो कि हमको इनके हर एक फ़ोन में मिल जाता है, इस वाले फ़ोन में नहीं है। और बाकी थोड़ा सा महंगा फ़ोन है तो यहाँ पे फुल एच डी प्लस वाला यहाँ पे डिस्प्ले हो सकता था, और थोड़ा सा महंगा फ़ोन है तो फिर यहाँ पे अठारह वाट का चार्जर भी इन द बॉक्स में हो सकता था। तो ये सब चीज़ों में ये लोग ने यहाँ पे कॉस्ट कॉस्ट कटिंग की है। तो आई होप कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।